आपके अपने channel explain 4U में। आज के इस वीडियो में हम शुरू करने वाले हैं class 10th NCERT book का अध्याय 13, जो आपका है पृष्ठीय क्षेत्रफल एवं आयतन। अगर इसे इंग्लिश में कहा जाए तो पृष्ठीय क्षेत्रफल मतलब Surface Area, जो बाहर बाहर का एरिया होता है। जैसे कोई चीज है आपके पास, उसका Surface Area यानी जिस हिस्से को आप टच कर रहे हो, जो उसका पृष्ठ है, जैसे यहां पर इसका पृष्ठ ये रहा जहां पर आप टच कर सकते हो, उसी को बोलते हो आप Surface Area. यानी Surface Area मतलब पृष्ठीय क्षेत्रफल एवं आयतन। आयतन का मतलब होता है वॉल्यूम। वॉल्यूम का मतलब होता है दोस्तों कि किसी चीज में कितना लिक्विड भरा जा सकता है, कैपेसिटी ऑफ लिक्विड होल्ड। किसी भी वस्तु, किसी भी आकार के अंदर किसी द्रव की धारिता, मतलब इसमें कितना पानी आ सकता है, उस चीज को आप आयतन कहते हो। इसमें कितना लीटर पानी आ सकता है, इसमें कितने लीटर हवा आ सकती है, इसी चीज को आप आयतन कहते हो। तो आज हम आयतन के बारे में भी सीखेंगे और Surface Area मतलब पृष्ठीय क्षेत्रफल के बारे में भी सीखेंगे। तो अगर आपको ये क्लास अभी से इंटरेस्टिंग लग रही है तो लाइक का बटन सभी लोग मिलके दबाइएगा एक साथ, क्योंकि बम्प करना चाहिए, मोटिवेशन एकदम अप लेवल पे जाना चाहिए। तो आज इन्हीं चीजों के बारे में बात करेंगे। एक तो हो गया आपका Surface Area और दूसरा हो गया वॉल्यूम। ओके, तो यहां पर जो Surface Area है यानी पृष्ठीय क्षेत्रफल है, उसको पूरा ना पढ़ के पहले आप क्षेत्रफल का मतलब बताइए। क्षेत्रफल क्या होता है? क्षेत्रफल का मतलब होता है सर जी, कोई अगर प्लेन चीज है तो कोई प्लेन चीज कितनी जगह घेर रही है, समतल पर कोई भी प्लेन चीज कितनी जगह घेर रही है, ये कितनी जगह घेरता है, जगह घेरने को ही आप क्षेत्रफल कहते हो। बोलो, यहां तक आप सबको समझ में आया? कोई भी वस्तु, कोई भी दुनिया की चीज है, वो समतल पर यानी प्लेन सरफेस पे कितनी जगह को घेरे हुए हैं। जैसे कोई टेबल साइड में रखी हो, वो टेबल जमीन की कितनी जगह घेर रही है, उसी को आप एरिया कहते हो। एरिया मतलब क्षेत्रफल। बोलिए, यहां तक सभी को समझ में आया कि जी सर क्षेत्रफल का मतलब समझ गए। अब बता दो सर जी पृष्ठीय क्षेत्रफल का मतलब, कि पृष्ठीय क्षेत्रफल का मतलब क्या होता है कि कोई चीज का पृष्ठ जिसको आप टच कर सको, जिसकी सरफेस हो यानी जिसकी सतह हो, उस सतह को आप सरफेस कहते हो, पृष्ठ कहते हो, है ना। इसका एक साइड का पृष्ठ ये रहा और दूसरी साइड का पृष्ठ ये रहा, जिसको मैं टच कर सकता हूं। ओके, इसी को कहते हैं पृष्ठीय क्षेत्रफल। इसको आप टच कर सकते हो, फील कर सकते हो, इसी को बोलते हैं पृष्ठीय क्षेत्रफल। तो यहां पर पृष्ठीय क्षेत्रफल मतलब जिस हिस्से को आप टच करके देख सको, और आयतन का मतलब किसी चीज में कितना पानी भरा जा सकता है, capacity of liquid hold is volume, मतलब इसमें कितना पानी या हवा आ सकती है, उसकी धारिता को ही हम बोलेंगे आयतन।
तो यहाँ पर आपके लेसन का अर्थ मैंने आपको समझा दिया है। अब यहाँ पर आप पृष्ठीय क्षेत्रफल बहुत सारी चीजों का निकालते हो, पीएन ब्रोजी, सोनू जी सभी लोग आ गए हो तो लाइक भी करते चलो। यहाँ पर बहुत सारी चीजों के पृष्ठीय क्षेत्रफल और आयतन होते हैं। सबसे पहली चीज होती है मुन्ना घन। घन को आप लोग बोलते हो क्यूब। घन कैसा होता है सर जी? एक ऐसी चीज जो चारों तरफ से बराबर हो, मतलब जिसकी लंबाई चौड़ाई ऊंचाई सभी सेम हो, उसको घन कहते हैं सर जी। जिसकी लंबाई चौड़ाई ऊंचाई तीनों ही सेम हो उसको घन कहा जाता है। एक घन मैं यहाँ पर बना के दिखाता हूं आपको ताकि आपको कोई कंफ्यूजन ना रहे। ये एक घन है जिसकी लंबाई चौड़ाई और ऊंचाई तीनों बराबर होती है। ये लंबाई में, चौड़ाई में और ऊंचाई में तीनों जगह सेम होता है। मतलब अगर यहाँ देखो तो इसकी लंबाई भी दो मीटर होगी, चौड़ाई भी दो मीटर होगी और ऊंचाई भी दो मीटर होगी। इसी को क्यूब कहा जाता है इंग्लिश में, घन कहा जाता है। यहां तक सब लोग क्लियर हैं? इसकी लंबाई चौड़ाई ऊंचाई सब सेम है, है ना। इसकी लंबाई को आप ए मान लो, चौड़ाई को आप बी मान लो और जो इसकी ऊंचाई है उसको सी मान लो। तो लंबाई चौड़ाई और ऊंचाई तीनों ही चीजें इसमें अलग, मतलब सेम होती है, अलग नहीं होती, तीनों चीजें इसमें बराबर होती है। ए बी सी तीनों सेम होते हैं। तो यहाँ पर अगर सारे ही सेम है तो हम सबको ए ही बोल दें। जी सर जी, सारी चीजें अगर सेम है तो ये भी ए होगा, ये भी ओ ए होगा और ये भी ए होगा, तीनों चीजें ही ए हो जाएगी। मतलब लंबाई भी ए, चौड़ाई भी ए और ऊंचाई भी ए, तीनों चीजें ही सेम हो जाएगी। ठीक है, तीनों चीजें ही इसमें सेम हो जाएगी। बोलिए यहां तक सब लोग क्लियर हैं? लंबाई चौड़ाई ऊंचाई तीनों चीजें इसमें सेम होगी। अब बात करते हैं घन, सॉरी घनाभ की। अब सेकंड नंबर आता है घनाभ का। घनाभ कैसा होता है? घन को अगर एक भुजा को अलग कर दिया जाए, मतलब तीनों भुजाएं यहाँ समान है, कोई भी एक भुजा अगर बिगड़ जाती है ना, मतलब कोई एक भुजा अलग चली जाए तो घनाभ बन जाता है। जैसे मान लो कि आप यहाँ पर एक चीज बना रहे हो जिसमें लंबाई भी अलग है, चौड़ाई भी अलग है और ऊंचाई भी अलग है, तो ये जो है ना, ये चीज बनेगी घनाभ। इसको बोलते हैं क्यूबॉइड। इंग्लिश में इसको क्या कहा जाता है? इसको कहा जाता है क्यूबॉइड, है ना। इसमें लंबाई अलग होती है, चौड़ाई अलग होती है और ऊंचाई भी अलग-अलग होती है, है ना। यहाँ पर हो सकता है कभी-कभी कोई दो चीजें एक जैसी हो, लेकिन तीसरी चीज तो डेफिनेटली अलग होगी। जैसे ये ज्यादा चौड़ा नहीं है लेकिन ये ज्यादा ही चौड़ा है, मतलब ज्यादा ही फैला हुआ है, इसीलिए इसको घन नाभ कहा जाता है। घन के जैसा है लेकिन थोड़ा सा खींच दिया गया है तो घनाभ हो गया। ओके, वो घन तो ये घनाभ, वो है क्यूब और ये है क्यूबॉइड।
यहां तक सब लोग आ गए होंगे उम्मीद करता हूं। और यहाँ पर 62 लाइक्स भी आप लोगों ने करवाई दिए, जितने भी बच्चे देख रहे हो यार, thank you so much. Ayush Chaurasia sir science के पीडीएफ ऑलरेडी है बेटा, आप Telegram ग्रुप पर देख लीजिएगा, ऑलरेडी हमने बता रखे हैं। आगे बात करते हैं, अब बात करते हैं बेलन की। तो बेलन कैसा होता है? बेलन अगर मैं आपको दिखाऊं तो कुछ इस तरीके का होता है। ये जो मैं बना रहा हूं ना, ये लगभग बेलन ही है, क्योंकि इससे रोटी बनाई जा सकती है ऐसे करके, है ना। अगर यहाँ पे तवा रख दूं ना तो इससे रोटी बेली जा सकती है, तो जिससे रोटी बनाई जा सके, है ना। आपकी पानी की टंकी भी कुछ ऐसी आकार की होती है जो बिल्कुल घूम जाती है, अगर आप जमीन पे फेंक दो टंकी को तो वो घूमते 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 अलग दूसरे रोड पर चली जाती है। तो इसी को बोलते हैं बेलन, जो कि एकदम कैसा गोलीय सरफेस वाला होता है। ओके, इसी को बोलते हैं बेलन, जिसमें ऊपर एक वृत्त होता है और एक हाइट होती है और नीचे भी एक वृत्त होता है। भाई सही से बन जाना, आप निराश मत करना। तो ये है बेलन, है ना, जिसमें हाइट होती है, हाइट को आप एच बोलते हो, हाइट होती है और वृत्त होगा तो जाहिर सी बात है त्रिज्या आर होगी, तो इसी को बेलन कहा गया है। बोल दो मुन्ना कि जी सर जी समझ गए। बेलन एक ऐसा आकार होता है जो सब तरफ से तो गोलीय होता है, लेकिन ऊपर और नीचे से दो वृत्त भी होते हैं, प्लस उसकी हाइट भी होती है, ऊंचाई भी होती है। Okay, tank type sir ji, जी हाँ टैंक टाइप होता है ये, एक टैंकर के जैसा होता है। टैंकर आपने देखा होगा पानी का, वो भी कुछ इसी तरह की दिखता है, लेकिन वो थोड़ा ऐसा आड़ा रखा हुआ होता है। ओके, या आज की लाइव क्लास कैसी लग रही है पहले आप लोग मुझे सबसे पहले तो ये बता दो कि आज की लाइव क्लास में मजा आ रहा है, धीरे धीरे बढ़ रही है आगे क्लास, धीरे धीरे हम आगे बढ़ेंगे, इनके फॉर्मूले भी याद करेंगे। ऐसा नहीं है कि सारे फॉर्मूले हम छोड़ने वाले हैं, याद भी करेंगे हम सारी चीजों को। पहले डायग्राम से समझो कि क्या क्या चीजें आ सकती है यहाँ पर सीखने के लिए। बहुत सारे लोग बोल रहे हैं अच्छा लग रहा है, अच्छा लग रहा है ना, तो लाइक कर देना। आपके सर जी को आपके लाइक देखकर मजा ही आ जाता है, मोटिवेट आता है अंदर से पढ़ाने के लिए। आगे बात करते हैं शंकु की। शंकु वो है जिसमें आप बर्थडे पार्टी में जाते हो और आपका दोस्त टोपी पहन के बैठे रहता है ना, जोकर वाली टोपी, उसी को शंकु कहते हैं। शंकु वो वो टोपी है जो आप शायद कंट्रोल में देखते हो, शक्कर वगैरह लेने जाते हो तो इस चीज से शक्कर वगैरह भी दी जाती है कहीं पे, इसी को आप शंकु कहते हो। इंग्लिश में इसे कोन कहा जाता है, क्योंकि आप इसको उल्टा कर दोगे ना ऐसे तो ये कोन बन जाएगा, आइसक्रीम कोन। ये आइसक्रीम रखी रहती है, ये ऐसा कोन पकड़ लेते हो आप ऐसा, और फिर बढ़िया चलने दो, थोड़ा ज़्यादा ही एक्टिंग हो रही है, इतना नहीं करना, थोड़ा नॉर्मली। तो ये आपका कोन होता है जिसको आप क्या कहते हो, शंकु कहते हो। ओके, सारी चीज़ों को मैं रिवाइज कराते कराते याद करा रहा हूँ, है ना। थोड़ा एक्टिंग भी हो रही है बीच में, तो थोड़ा एक्टिंग लेवल को थोड़ा देख लेना, जज करना मत, है ना।
तो इसको शंकु कहते हैं। लेकिन शंकु में एक चीज होती है कि यहाँ पर जो ऊंचाई होती है ना, वो टेढ़ी ऊंचाई होती है, मतलब तिर्यक ऊंचाई, इसको एल बोला जाता है। एल मतलब तिर्यक ऊंचाई है ना, स्लेंट हाइट बोलते हैं इसको, तिर्यक ऊंचाई है ना, एल, तिर्यक ऊंचाई एल। और यहाँ पर भी एक वृत्त नीचे है तो उसकी त्रिज्या आर होगी और इसकी भी हाइट जरूर होगी। अगर बेलन में हाइट है तो यहाँ से यहाँ तक इसकी भी तो हाइट होगी। जी सर जी, इसकी भी हाइट होगी ना एच, तो यहाँ से यहाँ तक इसकी हाइट है एच। तो सारी चीजें आपके सामने हैं, चाहे वो घन हो गया, घनाभ हो गया, बेलन मियाँ मियाँ हो गए, या हमारे शंकु भैया हो गए। अब हमारे चाचा जी आएंगे गोला, है ना। गोला क्या होता है, पूरी तरीके से वृत्त जैसा नहीं दिखता, लेकिन हम इसको बोर्ड पे बनाएंगे तो वो अप्रोक्स वृत्त के जैसा ही दिखेगा। आओ देखते हैं, गोला ऐसे होता है, लेकिन आप बोलोगे सर जी ये तो वृत्त जैसा दिख रहा है। तो भाई वृत्त टू डी है, मतलब दो डायग्राम है वृत्त में, टू डी है और ये थ्री डी चीज है। अब आप बोलोगे सर जी गोले का एक, हमें बताओ गोला कहाँ देखने को मिलता है। जो फुटबॉल खेलते हो आप लोग, वो फुटबॉल गोला है। वो फुटबॉल जो आप खेलते हो ना, वो गोला है। बोलिए किसी ने फुटबॉल देखी है? जो फुटबॉल होती है ना, वो गोले का परफेक्ट एग्जाम्पल है, वो गोला है, है ना। वरना आप तो क्या बोलोगे, किसी दिन बोलोगे वृत्त भी वही और गोला भी वही। तो नहीं मुन्ना, हम बना रहे हैं तो दोनों वृत्त जैसे दिखते हैं बोर्ड पे, लेकिन गोला वाकई में दुनिया में अलग दिखता है वृत्त से, है ना। बोर्ड पे हमको एक जैसे दिखेंगे क्योंकि हम आपको थ्री डी डायग्राम नहीं दिखा सकते बना के, बोर्ड पे वो पॉसिबल नहीं है वो चीज, है ना। तो इसीलिए आप इसको ऐसा समझो, फुटबॉल गोला होता है, गोले में त्रिज्या होगी यहां से यहां तक की आर, कैपिटल आर मान रहा हूं मैं इसको, अब बताऊंगा बाद में इसको मैंने बड़ा वाला आर क्यों माना है। तो ये चीजें हो गई सारी की सारी। बोलिए मैं अब सारी चीजें, चीजें मिटाने वाला हूं। और यहाँ पर इस गोले का छोटा भाई है अर्ध गोला। अगर यहाँ पे आप अर्ध लगा दो, अर्ध करने से ये आधा हो जाएगा, मतलब ये जो गोला है ना, अर्ध करने से बीच में से कट जाएगा, ऐसे बीच में से आधा हो जाएगा। ये लो आधा मिटा दिया, तो जो बना ना ये अर्ध गोला बना, जिसकी नीचे त्रिज्या जरूर होगी। ये ऐसा कटा हुआ गोला है, इसको आधा गोला बोल सकते हो, यानी अर्ध गोला बोल सकते हो इसको आप लोग, है ना। लाइक करने में तुम कंजूसी कर रहे हो मुन्ना, आपने लाइक नहीं किया। छिन्नक के बारे में बता दो सर जी। छिन्नक वैसे आपके सिलेबस में बहुत कम क्वेश्चन ही छिन्नक से जुड़े हुए आते हैं, है ना, पर मैं छिन्नक का डायग्राम आपको बना के बताता हूँ। वो बाल्टी जिससे बचपन से पानी खींचते थे, कुएं में जाते थे, पानी निकालते थे, उस बाल्टी को छिन्नक कहते हैं। वो कुछ ऐसा आता है, देखो ये जो शंकु है ना, इसी में बाल्टी बनाना चाहें तो आप शंकु को ही छिन्नक बना सकते हो। अब मैं किसी एक चीज को मिटा देता हूँ, बोलो किसको मिटाऊं, आप लोग कमेंट करो। घनाभ को सर्वनाश कर दिया जाए, घनाभ का, है ना। अभी ब्रह्मास्त्र मूवी मैंने देखी एक दो दिन पहले, तो वहां से ये लैंग्वेज मैंने सीखी है, तो आप लोग डरिएगा मत ऐसे।
घ-, घनाभ का विनाश कर दिया जाए, कर दिया जाए, मिटा दिया जाए, मिटा दिया जाए, हाँ हाँ ये ठीक है, मिटा दिया जाए, मिटा दिया जाए। चलिए घनाभ को मिटा देते हैं, है ना। अब बनाते हैं आपके लिए हम छिन्नक, जो कि आप बोल रहे हो छिन्नक बना के बताओ, तो हम आपको छिन्नक बना के बताते हैं। छिन्नक को अब इंग्लिश में शायद उसको क्या बोलते हैं यार, आ, मेरे को नाम याद था, जीवान पे ही था, उसको कुछ अच्छा ही बोलते हैं। आप लोगों में से किसी को पता हो तो बताओ यार, जस्ट जीवान पे ही वो नाम है, स, स, ऐसे ही कुछ है, आ, फ्रस्टम, फ्रस्टम है क्या, फ्रस्टम, मेरे हिसाब से छिन्नक को फ्रस्टम बोलते हैं, frustum, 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 frustum शायद, है ना। तो छिन्नक का मतलब होता है एक बाल्टी, ऐसी बाल्टी जिसमें आप पानी भरते हो। तो सर जी पानी भरने के लिए बाल्टी ऊपर और नीचे से थोड़ी गोल होती है, ये बाल्टी बना दी है और यही छिन्नक है। इसमें दो त्रिज्याएं होती है, छोटे वाले वृत्त की त्रिज्या आर वन और बड़े वाले वृत्त की त्रिज्या आर टू। तो यहाँ पर ये छिन्नक है, लेकिन इसके क्वेश्चन आप ज्यादा मत करिएगा क्योंकि ये बहुत कम पूछा जाता है। इसके अथवा में तो इससे भी सिंपल क्वेश्चन आएगा, तो क्यों हम इस पे हमारा माइंड डाइवर्ट करें, क्यों हम इतना डीपली में चले जाएं भैया। इसके क्वेश्चन बहुत ही ज्यादा कम आते हैं, बहुत कम मतलब ना के बराबर। तो क्यों ना हम इन सारी चीजों को जो हमने नवी क्लास में सीखी थी, इनको पूरा बेस अच्छे से मजबूत बना के आगे बढ़ा जाए, है ना। ये चीज बहुत कम पूछी जाती है, इसलिए मैंने आपको इसका डायग्राम वहां पर बनाया नहीं था। लेकिन आपने पूछा ना, कमेंट सेक्शन में आप पूछते हो आके, तो फिर यार ऐसा लग फीलिंग ऐसा आती है जैसे आपने हमारे एकदम कॉन्फिडेंस लो कर दिया, इसलिए फिर आपको बताना पड़ता है कि नहीं ये भी है, बट मैं आपको ऐसी ऐसी चीजें बताना चाहता हूँ जो आपको बहुत अच्छे से काम में आई। ये कम क्वेश्चन आते हैं इसके, इसलिए मैंने उस टाइम नहीं बताया था। अब हम बड़े फॉर्मूलाज की तरफ, कमेंट कर दो सभी लोग कि जी सर जी आप फॉर्मूला की तरफ बढ़ो। घन के फॉर्मूलाओं की तरफ बढ़ेंगे सबसे पहले, ठीक है। घन के फॉर्मूलाओं की तरफ बढ़ेंगे कि घन का पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या होता है, घन का पार्श्व क्षेत्रफल क्या होता है, घन का आयतन क्या होता है, ये सारी चीजें पढ़ेंगे। सबसे पहले आता है घन का पृष्ठीय क्षेत्रफल। घन का, आप लोग डायग्राम से समझ रहे हो कि बात घन की चल रही है, तो घन का पृष्ठीय क्षेत्रफल, पृष्ठीय क्षेत्रफल, तो भैया घन का पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या होता है? घन का पृष्ठीय क्षेत्रफल होता है सिक्स ए स्क्वायर। क्यों सिक्स ए स्क्वायर? क्योंकि इसके नीचे देखो पहली वाली जो एरिया है वो, दूसरी, तीसरी, चौथी, पांचवी और छठी, मतलब यहां पर इसके टोटल छह भाग होते हैं। मान के चलो ये एक घन है, वैसे घनाभ है ये, पर घन मान के चलो, तो देखो इसके कितने एरिया निकलेंगे। पहला वाला एरिया ये, दूसरा ये, तीसरा ये, चौथा, पांचवा और मेरे पीछे एक है छठा। छह फलक होती है इसकी, छह साइड होती है जिनको आप टच कर सकते हो। तो छह साइड होती है मतलब छह ए स्क्वायर, है ना। आप देखोगे तो हर एक साइड, इसमें से कोई एक वाला साइड उठा उठा के देखोगे तो ये आयत बन जाएगा, और आयत में आपकी लंबाई भी ए है, चौड़ाई भी ए है, तो ए गुना ए करोगे तो ए स्क्वायर आ जाएगा, क्योंकि लंबाई गुना चौड़ाई है ना, लंबाई गुना चौड़ाई और दोनों सेम सेम है, तो ए स्क्वायर आ जाएगा। अगर एक जो है ए स्क्वायर बना रहा है तो यहाँ पर टोटल कितने फलक हैं, छह फलक हैं, छह फलक हैं, तो यहाँ पर आएगा छह बार ए स्क्वायर, क्योंकि आपने तो एक का निकाला यहाँ पर, और इधर टोटल कितने इसके पास हैं बोलो। आपको थोड़ा दिमाग की बत्ती जल रही है या नहीं जल रही है, एक बार मुझे आप लोग थोड़ा बता दो ताकि मैं शुरू से वापस वरना बताऊं आपको। इसके छह फलक होते हैं, छह फलक मतलब आप छह तरीकों से इसको छी सकते हो, पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, छठा, इसको छह तरफ से छी सकते हो आप। तो इसीलिए यहाँ पर ए स्क्वायर तो है, लेकिन कितनी बार है, छह बार ए स्क्वायर है, तो यहाँ पर लिखेंगे सिक्स ए स्क्वायर। बोलिए समझ गए? जी सर जी हम समझ गए हैं, बहुत ज्यादा डीप में ले जा रहा हो सर जी आप हमको, है ना। कुछ कुछ फॉर्मूले डायरेक्ट भी आप लिख लो, क्योंकि कुछ के इतने लंबे कॉन्सेप्ट है फॉर्मूला निकालने के कि चार पेज लग जाते हैं उसमें, तो कुछ के फॉर्मूला हम डायरेक्ट भी याद कर लेंगे, बिल्कुल सिंपल से होते हैं कभी कभी। आइए बढ़ते हैं आगे। आप लोग लाइक रुकने मत दो यार, नए बच्चे हो ना तो आप प्लेलिस्ट चेक करो, आपके लिए टेंथ क्लास के बहुत सारी चीजें हमने कवर कराई है, विलोपन, प्रतिस्थापन, वज्रगुणन, सारी चीजें आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेंगी, आप लोग जाके एक बार चेक तो करो डिस्क्रिप्शन, ठीक है। आइए बात करते हैं आगे। पृष्ठीय क्षेत्रफल हो गया, इसका पार्श्व क्षेत्रफल भी होता है एक, तो इसका क्या होता है, पार्श्व क्षेत्रफल। पार्श्व क्षेत्रफल का मतलब होता है कि इसकी दो साइड मतलब ऊपर और नीचे की साइड को हटा दो, तो यहाँ पर छह बार ए स्क्वायर है, लेकिन आप ऊपर की एक ए स्क्वायर हटा रहे हो और नीचे से भी एक ए स्क्वायर हटा रहे हो, मतलब छत और फर्श को छोड़कर जो क्षेत्रफल है, चारों दीवारों का क्षेत्रफल है, कितना बचेगा बताओ। आपके पास टोटल छह ए स्क्वायर थे, उसमें से आप ऊपर का और नीचे का जो ए स्क्वायर और ये वाला ए स्क्वायर है हटा रहे हो, तो टोटल कितने बचेंगे, छह में से चार बचेंगे, चार ए स्क्वायर है ना, क्योंकि आपने ऊपर का टॉप भी हटा दिया, नीचे का बॉटम भी हटा दिया, तो दो तो हट ही गए, छह में से दो गए तो चार ए स्क्वायर, ठीक है, छह में से दो गए तो चार बार ए स्क्वायर। अब बात करेंगे घन का आयतन कि इस घन के अंदर कितना पानी भरा जा सकता है। तो आओ मेरे मुन्ना बात करते हैं घन के आयतन की। आयतन का फॉर्मूला बहुत प्राचीन समय से ही इस आयतन का फॉर्मूला निकालने का एक तरीका है। वो तरीका यह है कि किसी महान वैज्ञानिक ने कहा था, कोई भी चीज का आयतन निकालना हो तो उसका आधार का क्षेत्रफल निकाल लो, आधार का क्षेत्रफल निकाल लो और उसका गुणा कर दो ऊंचाई से, उसका गुणा कर दो ऊंचाई से। तो आ जाओ भैया, किसी भी चीज का आयतन निकालना हो तो उसका आधार जिस पर वो टिका हुआ है, किस पर टिका है, ये रहा, ये वाले हिस्से में टिका हुआ है, ये वाले हिस्से को बनाओ, कुछ ऐसा दिख रहा है ये वाला हिस्सा। जी सर जी कुछ इस तरीके से हमको दिख रहा है, थोड़ा सही से बना दो सर जी। ये जो नीचे वाला हिस्सा है ना कुछ ऐसा दिख रहा है, जहां पर सर जी आपने बताया था सारी भुजाएं ही ए होंगी, इसकी सारी भुजाएं ए होगी क्योंकि सभी में ए ए ए है, तो कुछ इस तरीके से दिखेगा। आधार का क्षेत्रफल, आधार एक आयत की तरह है और आयत का क्षेत्रफल क्या होता है, लंबाई गुणा चौड़ाई, तो लंबाई भी ए ही है और चौड़ाई भी ए ही है, तो इसका एरिया कितना हो जाएगा, ए स्क्वायर हो जाएगा। कितना हो जाएगा, ए स्क्वायर हो जाएगा। तो आधार का क्षेत्रफल आयत की तरह दिख रहा है, मतलब यहाँ पर आधार का क्षेत्रफल मतलब आयत का क्षेत्रफल कितना, ए स्क्वायर गुणा में ऊंचाई, ऊंचाई उस चीज की कितनी है, इस चीज की ऊंचाई बताओ, ये रही ऊंचाई, इसकी ऊंचाई कितनी है, ए है, तो यहाँ पर ए से गुणा कर दो, किससे गुणा कर दो, ए से। बताओ दोस्तों क्या आएगा यहाँ पर, सर जी ए स्क्वायर और ए का गुणा होगा तो पावर जुड़ जाएगी, यहाँ पर वन पावर है और यहाँ पर टू पावर है, जुड़ के कितनी पावर हो जाएगी, जुड़ के पावर हो जाएगी थ्री। लेकिन कुछ स्कूलों में ये वाला तरीका बताया नहीं जाता कि आधार का पहले क्षेत्रफल निकालो फिर ऊंचाई निकालो, वहां तो डायरेक्टली बता दिया जाता है A into A into A, मतलब A into A into A का मतलब ए की पावर थ्री। बोलिए समझ गए, ए की पावर थ्री डायरेक्ट आयतन ए क्यूब। बोलिए समझ गए सभी लोग? और साथ में नए लोगों को भी जोड़ो। आप अगर स्कूल में भर्ती हुए हो, स्कूल में पढ़ते हो यार, तो आप लोग अपने ग्रुप वगैरह में शेयर कर दो इस चैनल को, क्योंकि यहाँ पर टेंथ क्लास के बहुत सारे कॉन्सेप्ट सिखा रखे हैं ऑलरेडी। वृत्त की सबसे बड़ी जीवा कौन सर? व्यास होती है, जो केंद्र से होकर जाती है। एक वृत्त की सबसे बड़ी जीवा उसके केंद्र यानी सेंटर से होकर जाती है, और जो सेंटर से होकर जाता है वो डायमीटर होता है सबसे बड़ा, है ना, तो उसको व्यास कहते हैं, डायोमीटर, ओके, डायमीटर। चलिए आगे बढ़ते हैं। घन की कहानी खत्म हुई क्या? आप लोग मुझे सभी लोग कमेंट में बताओ सबसे पहले, घन की कहानी खत्म होती है, घन की कहानी खत्म होती है, है ना? बोलिए समझ गए? घन की कहानी यहां पर खत्म होती है। बोलिए समझ गए?
जी सर जी, घन की कहानी यहाँ पर खत्म हो गई। ओके, अब बात करते हैं अगली कहानी की जो घनाभ के बारे में है। अब बात करते हैं घनाभ की, कि घनाभ के क्या-क्या फॉर्मूले होते हैं सर जी वो बता दो हमें। तो बात करें घनाभ की तो यहाँ पर सेकंड ऑप्शन आ जाता है अपना घनाभ। घनाभ कैसा दिखता है दोस्तों, जिसमें दिखता तो वो घन की तरह है लेकिन उसमें कोई एक भुजा बड़ी चौड़ी हो जाती है, मतलब वो एक भुजा अलग हो जाती है उसकी, जब भी वो घनाभ बन जाता है। घनाभ की बात करो तो घनाभ थोड़ा अलग ही दिखता है, अगर आप बात करो इन कंपेरेटिवली घन के तो घनाभ उससे थोड़ा सा अलग ही दिखेगा अगर आप घन के मुकाबले उसकी बात कर लो तो। ये होता है घनाभ, ठीक है, जिसकी लंबाई भी अलग होती है, जिसकी लंबाई भी अलग होती है, ए होती है, चौड़ाई अलग होती है, बी होती है, ओके, और ऊंचाई भी अलग होती है जो कि सी होती है। तो यहाँ पर लंबाई, चौड़ाई, ऊंचाई को आपने ए बी सी मान लिया है ना, आपने यहाँ पर मान लिया है कि जो इसकी लंबाई है वो ए है, चौड़ाई है वो बी है, और जो ऊंचाई है ना दोस्तों वो कितनी है, सी है। बोलिए यहाँ तक सब लोग समझ गए? लंबाई, चौड़ाई, ऊंचाई तीनों ही यहाँ पर अलग अलग हैं, बस हमने ए बी सी मान लिया है। समझ गए सभी लोग? तो अब बात करते हैं घन के पृष्ठीय क्षेत्रफल की। घन का पृष्ठीय क्षेत्रफल की कितनी जगह घेरेगा सरफेस पे से, तो इसका सबसे पहले फॉर्मूला आता है पृष्ठीय क्षेत्रफल। पृष्ठीय क्षेत्रफल, तो इसका पृष्ठीय क्षेत्रफल बहुत सिंपल है। यहां पर इसका पृष्ठीय क्षेत्रफल होता है टू ब्रैकेट में A B plus B C plus C A, ये फॉर्मूला आप याद कर लीजिएगा। दो गुणा में A B plus B C plus C A, दो गुणा में लंबाई गुणा चौड़ाई प्लस चौड़ाई गुणा ऊंचाई प्लस ऊंचाई गुणा लंबाई, ये फॉर्मूला घनाभ का पृष्ठीय क्षेत्रफल का फॉर्मूला है। ओके, ठीक है, बोलिए समझ गए? अब बात करते हैं घनाभ के क्या आयतन की, कि घनाभ का आयतन कितना हो सकता है। घनाभ का आयतन, घनाभ का आयतन होता है लंबाई गुणा चौड़ाई गुणा ऊंचाई, मतलब ए गुणा बी गुणा C, A into B into C. तो इसको आप ए बी सी भी लिख सकते हो। ये हो गया इसका आयतन, घनाभ का आयतन A into B into C. क्योंकि घनाभ में अगर आप नीचे वाला एरिया निकालो तो ए इंटू बी निकलेगा और हाइट से गुणा कर दो जो कि सी है, तो ए इंटू बी तो है और हाइट सी है, तो A into B into C, तीनों चीजें आ जाएगी। जैसे अभी हमने पिछले वाले में किया था, आपको आयतन निकालना सिखाया था कि आधार का क्षेत्रफल निकाल लो, तो आधार में क्षेत्रफल क्या निकलेगा, ए इंटू बी, इसके आधार में ए इंटू बी निकलेगा और ऊंचाई है सी, तो सी भी आ जाएगा फिर इधर ऊंचाई में अगर सी है तो A into B into C.
बोलिए, समझ गए? तो इस तरीके से यहां पर घन की कहानी भी खत्म हो जाती है। और आप लोग इसी बात पर लाइक करने में बहुत ज्यादा कंजूसी कर देते हो आजकल, तो लाइक भी करते चलो यार। आप लोग अगर नए हो ना तो सब्सक्राइब भी कर दो। मैं सारे लोगों के कमेंट्स पढ़ रहा हूँ, Dilip Kumar ji, P N bro ji, B T S, सभी लोग आप जो भी कमेंट कर रहे हो ना सभी के पढ़ रहा हूँ, आप टेंशन मत लो, आप भी कमेंट कर दो नीचे अगर आपने नहीं किया तो। अजय कश्यप जी, सभी के कमेंट दिख रहे हैं मुझे। पायल यादव जी, जी सर जी लाइक कर दिया है, thank you so much Deepak ji, Payal ji, सभी को। अ, Shahid gaming ji, hello sir, hello. 132 like करवा दिए sir ji. Shivam Mishra ji, thank you so much. अभी जल्दी से आप डेढ़ सौ, दो सौ लाइक करवा दो, बिकॉज ये लाइव क्लास 500 लाइक तक चले जानी चाहिए आपके सपोर्ट से। अगर हम आपको अच्छा सिखा रहे हैं दैट मीन्स आप इसको आगे भी, अ, बढ़ाओगे और हमको अच्छा चांस दोगे पढ़ाने का, और लाइक पे लाइक बढ़ते ही चले जाएंगे आपके सपोर्ट से। आप नए हो ना तो प्लेलिस्ट चेक करो। सर हम जा रहे हैं, अर्पिता जी कहाँ जा रहे हो आप? राकेश कुमार जी सर मैं भी, मैं सौरभ हूँ। ओके हेलो, हेलो सौरभ जी। चलो भैया इसकी कहानी खत्म हुई। अब बताओ आप लोग अगला नंबर किसका है? मैं देखना चाहता हूँ कौन शुरू से इस लाइव क्लास में ज्वाइन था। अगला नंबर किसका है? घन हो गया, घनाभ हो गया, अब अगला नंबर किसका है? बताओ दोस्तों जल्दी से बताओ अगला नंबर किसका है, कमेंट में बताओ आप। बेलन, पीएन ब्रो जी सही जवाब। पीएन ब्रो जी जीतते हैं 7 करोड़ रुपए। कौन बनेगा करोड़पति, है ना? तो मजाक कर रहा हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर बेलन, पापा जी, पापा जी आपका नाम पापा जी है भैया, आपको पापा जी बोलना पड़ रहा है। देखो कैसे दिन है भैया, पापा जी मतलब कोई यूजर है उनका नाम ही पापा जी है। जैसे मैं कमेंट पढ़ रहा हूँ ना अर्पिता जी, पी एन ब्रो जी, तो एक कमेंट आया पापा जी के नाम से, पापा जी गजब यार, पापा जी प्रणाम, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। ओके, तो बेलन की बात करते हैं तो अगला नंबर है बेलन का। तो सबसे पहले बेलन बना लिया जाए जिसको cylinder कहते हैं। तो cylinder में क्या होता है, ऊपर एक वृत्त होता है, उसके बाद नीचे भी एक वृत्त होता है, इसी को बेलन कहते हैं। बेलन में क्या होता है, त्रिज्या आर होती है और ऊंचाई कितनी होती है, उसकी ऊंचाई एच होती है। अगर बेलन का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल निकाला जाए, अब यहां पर दो चीजें आ जाएगी, एक संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल, एक होता है संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल। ध्यान से पढ़ना आप लोग अब, पृष्ठीय क्षेत्रफल एक होता है संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल, दूसरा होता है वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल, वक्र पृष्ठ बोल सकते हो आप इसको, वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल। अब ये कौन सी बला आ गई सर जी, अभी तक तो हमें संपूर्ण और वक्र अलग-अलग देखने को नहीं मिलते थे, अब क्यों अलग हो गए ये? आइए इसकी थोड़ी सी बात करते हैं।
ये आपके सामने एक बेलन है, आपके सामने एक बेलन है बिल्कुल इसी तरीके का जो बोर्ड पे दिख रहा होगा, है ना, ये बिल्कुल इसी तरीके का है। ऊपर से देखो यहाँ पे एक सर्कल दिख रहा होगा, नीचे से यहाँ पर भी एक सर्कल है जो यहाँ नीचे दिख रहा है, है ना, उसकी हाइट है जो कि आपको यहाँ दिख रही है, ठीक है। तो यहाँ पर ध्यान से देखो, संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल का मतलब होता है पूरा, ऊपर का भी नीचे का भी, और जो घुमावदार एरिया जो है ना, जिसे आप रोटी बना रहे हो, वो घुमावदार एरिया भी पूरा का पूरा, उसी को बोलते हैं आप लोग संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल यानी टोटल Surface Area. अब बात करते हैं वक्र पृष्ठ क्या होता है सर जी। वक्र का मतलब होता है ये जो घुमावदार एरिया है ना, ऊपर का हटा दो, नीचे का ढक्कन भी हटा दो, है ना, जो बाकी का बचा हुआ घुमावदार एरिया है, जो ये घूम रहा है ये एरिया, ये वाला, ये जिसको मैं टच कर रहा हूं, देखो ये, ये जो घुमावदार एरिया है ना, ये है वक्र, वक्र बना रहा है, ये वक्र की तरह चलते ही जा रहा है आगे पीछे, इसको बोलते हैं वक्र। बोलिए समझ गए? वक्र का मतलब समझे, जो ये घुमावदार एरिया है जिसको मैं टच कर सकता हूं, ऊपर का हटा दिया, नीचे का भी हटा दिया, बचा हुआ जो घुमावदार एरिया है इसको वक्र बोलते हैं, है ना। कर्व, कर्व Surface Area बोलते हैं इंग्लिश में इसको आप, कर्व Surface Area, ओके। और अगर ऊपर नीचे का भी मिला लो तो टोटल Surface Area, ऐसा टोटल मतलब संपूर्ण, और ऊपर और नीचे का हटा दो तो केवल बीच वाला गोली हिस्सा बचेगा, उसको वक्र बोला जाएगा। तो ध्यान देना, ध्यान से, ध्यान से करना आप इसको। बेलन का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल होता है टू पाई आर ब्रैकेट में आर प्लस एच। ये कहां से आया सर जी? टू पाई आर ब्रैकेट में आर प्लस एच, है ना। वैसे इसको निकालने का बहुत सारा तरीका भी है। अगर आप संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल देखो तो आप ध्यान से देखोगे, ये जो आपका पूरा परिधि है ये टू पाई आर है, और साथ में यहाँ आर प्लस एच इसलिए क्योंकि नीचे भी एक आर और एक एच बच गया है, ये रहा हाइट, तो इसको आप बोल सकते हो टू पाई आर इंटू में आर प्लस एच, है ना। और उसको निकालने का बहुत सारे तरीके भी हैं, बट थोड़ा सा ज्यादा ही लंबे हो जाएंगे वो तरीके, इसलिए आप शॉर्ट में फॉर्मूलाज लर्न कर लो, थोड़ा सा याद कर लो, ओके। आगे बढ़ेंगे। वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल होता है इसका two pi R H, two pi R H, two pi R H. बेलन का संपूर्ण पृष्ठ क्षेत्रफल होता है टू पाई आर ब्रैकेट में आर प्लस एच, और वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल होता है टू पाई आर एच। अब बात करते हैं बेलन के आयतन की। बेलन का आयतन, आयतन क्या होता है सर जी? बेलन का आयतन पाई आर स्क्वायर एच, क्योंकि आपको पता है आयतन निकालने के लिए नीचे वाला एरिया निकाल लो। नीचे क्या दिया है? नीचे तो सर जी एक गोल वृत्त दिख रहा है, वृत्त मतलब पाई आर स्क्वायर है ना, नीचे वाले का एरिया निकाल लिया, नीचे इसके वृत्त है तो पाई आर स्क्वायर, और साथ में गुणा कर दो हाइट से, तो हाइट क्या है? एच है, तो यहाँ पर गुणा कर दो हाइट से, मतलब पाई आर स्क्वायर और गुणा में एच, तो कितना हो जाएगा? पाई आर स्क्वायर एच। बोलिए समझ गए सभी लोग? कमेंट कर दीजिए कि जी सर जी आ गया।
आधार जो इसका है वृत्त है तो पाई आर स्क्वायर, और ऊंचाई इसकी एच है तो गुणा में एच कर दिया तो पाई आर स्क्वायर एच। ठीक है, इस तरीके से बेलन की कहानी भी खत्म होती है। अगर इंग्लिश मीडियम के स्टूडेंट हो तो सुन लो सभी लोग, total surface area of cylinder होता है टू पाई आर ब्रैकेट में R plus H, curve surface area of cylinder होता है टू पाई आर एच, और वॉल्यूम ऑफ cylinder होता है पाई आर स्क्वायर एच। ये होता है वॉल्यूम ऑफ cylinder, मतलब इसमें कितना पानी आ सकता है। वॉल्यूम मतलब आयतन का मतलब क्या है, इसमें कितना पानी आ सकता है, उसी को आप आयतन कहते हो। आयतन, इसमें कितना पानी आ सकता है, कितनी चाय आ सकती है, कितना दूध आ सकता है, कितने लीटर आ सकता है, उसी को आयतन बोलते हो आप लोग, है ना। कोई चीज कितना किसी लिक्विड को होल्ड करके रख सकती है, कैपेसिटी ऑफ लिक्विड होल्ड, है ना, किसी द्रव को संभाले रखने की धारिता उसके आयतन कहलाती है। बोलिए सभी लोग समझ गए? किसी भी प्रकार का आकार हो उसमें द्रव जितना भी भरा जाएगा उस द्रव की मात्रा को ही आयतन कहा जाएगा। कितने लीटर है, कितने है ना एमएल है, उसी को आयतन कहा जाएगा। अब अगला नंबर किसका है? मुझे आप पे भरोसा है आप गलत नहीं बताओगे। अगला नंबर किसका है? बेलन निपट गया, cylinder का काम हो गया, बेलन हो गया। बेलन का संपूर्ण पृष्ठ टू पाई आर ब्रैकेट में आर प्लस एच, वक्र पृष्ठ टू पाई आर एच, आयतन pi r square h. Sir शंकु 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 शंकु, सारे लोग शंकु कमेंट कर रहे हैं, जितने लोगों ने भी बोला है ना राइट है, है ना। सत्य आ, आ, सत्य प्रकाश जी, सायर जी, मिंटू जी, पायल यादव जी, शंकु, सभी सारे लोग शंकु ही बोल रहे हैं, सभी लोग बोल रहा था मैं, है ना। दीपक जी, पी एन ब्रो जी, सभी लोग, है ना, अर्पिता जी, सभी लोग शंकु के पीछे पड़ गए हैं। आ जाओ, बर्थडे मनाते हैं, टोपी लगाते हैं, ओके ठीक है, इसको मिटा दो, बेलन का काम हो गया। अब बढ़ते हैं शंकु की तरफ, ओके। और अगर आप class 10th में सभी विधियां सीखना चाहते हो, विलोपन, प्रतिस्थापन, और आप डरते हो त्रिकोणमिति, साइन थीटा, कॉस थीटा इनसे, तो भैया इन पे तो हमने एक अच्छा खासा वीडियो बना रखा है। पाइथागोरस जी की लव स्टोरी सुना रखी है पूरी कि पाइथागोरस जी कैसे साइन थीटा कॉस थीटा से प्यार कर बैठे, कैसे पाइथागोरस जी को आ, समझ में आया, क्या दिमाग लगाया उन्होंने, साइन थीटा कॉस थीटा के फॉर्मूले कैसे बनाए। तो वो सारे वीडियोस हमने ऑलरेडी यूट्यूब पर डाल रखे हैं, आप लोग चैनल पर जाकर चेक करो, टेंथ क्लास के सारे वीडियोस हैं, आप आराम से 90 प्लस स्कोर कर सकते हो टेंथ में। हमारे वीडियोस आप जरूर देखिए, क्योंकि आपको मिलेगी एक प्लेलिस्ट जो best videos for class tenth करके है, best videos for class tenth. उस प्लेलिस्ट में आप चेकआउट कीजिए तो आपको सारी ए टू जेड, अगर आपने अभी तक कुछ नहीं पढ़ा तो आप उस प्लेलिस्ट में जितने क्वेश्चन है उतने भी कर लिए ना, तो हमने वहां पर आंसर भी समझाए हैं सारे। तो अगर आपने कुछ भी नहीं पढ़ा तो बस उस प्लेलिस्ट पे पहुंच जाओ, सारी चीजें, सारे वीडियो, सारी चीजें एक्सप्लेन करी हुई है, ओके। बिल्कुल सभी लोग बोल रहे हैं सर जी हमने वो प्लेलिस्ट देखा है। चलो भैया अब बढ़ते हैं शंकु की तरफ, आ जाओ, अब टाइम वेस्ट नहीं करते आपका। अब बढ़ते हैं अगली चीज जो कि है शंकु।
है ना, जिसको बोलते हो आप लोग शंकु, और इंग्लिश में इसको कोन कहा जाता है, आइसक्रीम कोन बोल सकते हो आप लोग इसको। अब ये शंकु दिखता कैसा है? सर जी शंकु तो टोपी जैसा दिखता है, है ना। शंकु कैसा दिखता है सर जी? टोपी जैसा दिखता है। और टोपी कुछ इस तरीके से होती है, बिल्कुल ऐसे पहनी जाती है यू। अब मैं इसको पहन के नहीं दिखा सकता आपको, मैं सिर्फ एक्टिंग कर सकता हूँ, है ना, पहन के नहीं दिखा सकता। ये टू डी है और मैं थ्री डी हूँ, है ना। एक द्विविमी और एक त्रिविमी, दो चीजें मिक्स नहीं हो सक-, होती कभी, है ना। मैं थ्री डी हूँ और ये टू डी टाइप दिख रहा है। वैसे शंकु थ्री डी होता है, लेकिन हम बोर्ड पे बना रहे हैं ना, बोर्ड पे, इसीलिए वो टू डी दिख रहा है। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर इसकी त्रिज्या आर होती है, क्योंकि आपको पता है नीचे वाला भाग गोल है, मतलब वृत्त की तरह दिख रहा है, सर्कल है, इसलिए सर्कल की रेडियस आर होगी। और इसकी कुछ ना कुछ हाइट भी होगी, हाइट को हम मान लेते हैं एच, है ना। और इसकी कुछ ती-, टेढ़ी हाइट होगी, टेढ़ी हाइट को आप क्या बोलते हो? आप लोगों को मैंने पहले बताया था, तिर्यक ऊंचाई, स्लैंट हाइट, इसको एल से बोलते हैं। एल मतलब स्लैंट हाइट, तिर्यक ऊंचाई, यहाँ लिख देता हूं मैं तिर्यक ऊंचाई। और यहाँ हाइट का मतलब तो आपको पता है ऊंचाई, है ना, और आर का मतलब तो त्रिज्या है, सभी को पता ही है, है ना, सारी चीजें आपको पता है। सर जी टू डी और थ्री डी क्या होता है? अर्पिता जी कमेंट करें टू डी और थ्री डी क्या होता है। तो टू डी का मतलब होता है ऐसी चीजें जिसमें केवल लंबाई और चौड़ाई हो, है ना। और थ्री डी का मतलब होता है लंबाई, चौड़ाई, ऊंचाई, तीन चीजें हो, है ना। One D, two D, three D. जैसे इधर देख लो आप, आप बोल रहे हो ना टू डी क्या है सर जी और थ्री डी क्या है, तो एक आयत बना लो आप, आयत में केवल आपको लंबाई मिलेगी और चौड़ाई मिलेगी, यहाँ आयत में ऊंचाई नहीं मिलती, इसलिए इसको टू डी बोलते हैं। और थ्री डी क्या होता है, जैसे आप अपने घन को ले लो, तो घन में आपको लंबाई, चौड़ाई, ऊंचाई तीनों चीजें देखने को मिलेगी। इसकी लंबाई भी ए होती है, चौड़ाई भी ए, ऊंचाई भी ए, तो यहाँ पर तीनों चीजें देखने को मिलेगी। समझ गए? दो विमीय और त्रिविमीय, टू डी और थ्री डी फिगर होते हैं, समझ गए, है ना। इस बोर्ड को मैं थ्री डी क्यों नहीं बोल रहा हूं, क्योंकि बोर्ड में लंबाई और चौड़ाई दो चीजें हैं, बोर्ड बाहर थोड़ी ना निकला हुआ है, इसलिए इसकी ऊंचाई अभी नहीं दिखा सकता, बिकॉज मैं आपके मोबाइल के ऊपर की स्क्रीन पे नहीं आ सकता, है ना। क्या मैं आपके मोबाइल की स्क्रीन के ऊपर मतलब ऊंचाई ला सकता हूं क्या? नहीं ला सकता, है ना। मोबाइल की स्क्रीन से कोई चीज बाहर निकल जाती है क्या? बिल्कुल बाहर सरफेस की ओर, तो ऊंचाई नहीं ला सकते अपन, केवल लंबा और चौड़ा स्क्रीन बना सकते हैं, उसमें ऊंचाई नहीं ला सकते अपन। आई होप आप सभी लोग समझ गए हो, है ना। बोलिए, आई होप आप लोग सभी समझ गए हो। आपने मुझे टॉपिक से भटका दिया यार, कसम से बोल रहा हूं, आप अगर मेरी क्लास के बच्चे नहीं होते ना तो बिल्कुल वो फिर हेरा फेरी में कैसे चिल्ला चिल्ला की पूरी स्कीम बता दे सबको, बिल्कुल वैसा वाला गुस्सा आ रहा है कसम से, है ना। चलिए गुस्सा उस्सा नहीं, मजाक की बात है। चलिए आपने पूछा तो मैंने बता दिया, है ना। बस लाइक नहीं रुकनी चाहिए, बिकॉज ऐसी मस्ती यहाँ होती ही रहती है रोज। एक सौ पैंसठ हो गए, जल्दी से दो सौ लाइक कराओ, मुझे नहीं पता आप लोग कराओगे कैसे कराओगे, अपने गुरुजी के लिए, अपने टीचर के लिए, सभी लोग लाइक जरूर दबाइएगा। जितने लोगों ने नहीं किया वो लोग भी दबा दीजिएगा अगर मजा आ रहा है तो, ठीक है। आ जाओ, शंकु का सबसे पहले बात करें तो शंकु का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल, पहला फॉर्मूला क्या होता है, संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल, संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल। शंकु का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल सर जी क्या होता है, ये होता है पाई आर ब्रैकेट में R plus L, pi R bracket में आर प्लस एल। ये एल क्या है, ये एच नहीं है, ये एल है। एल मतलब ये वाली तिर्यक ऊंचाई है ना, आर का मतलब तो त्रिज्या है, है ना, एल का मतलब तिर्यक ऊंचाई, समझ गए। अब बात करते हैं इसके वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल की। वक्र पृष्ठ, वक्र पृष्ठ मतलब इसका ये नीचे वाला हिस्सा छोड़ दो, केवल जो घुमावदार टोपी में जो घुमावदार हिस्सा है ना वो वाला, जिसको आप टच कर सकते हो ऊपर ऊपर से, वो वाला घुमावदार एरिया। जैसे मान लो एग्जाम्पल के लिए मैं बता रहा हूँ, ये लो, ये टोपी जैसा दिख रहा है, तो ये नीचे वाला हिस्सा है ना, ये टोपी जैसा दिख रहा होगा आपको, देखिए ऐसा बिल्कुल, ये ये आपके शंकु की तरह दिख रहा है। तो ये जो नीचे वाला हिस्सा है ना बेटा, ये जो नीचे वाला हिस्सा है इसको हटा दो तो वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल इतना, ये गोल वाला हिस्सा, टोपी का ये गोल वाला हिस्सा, ये वाला, ये मिल जाएगा। सर जी क्या बता रहे हो आप थ्री डी टू डी में, एकदम हमको बिल्कुल कलेक्टर ही बना दोगे आप पढ़ा के सर जी। तो ये वाला हिस्सा वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल कहलाता है, है ना, नीचे का हटा दिया तो ये होता है पाई आर एल, वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल ये होता है पाई आर और एल, पाई आर एल, वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल होता है पाई आर एल, ठीक है। वक्र अच्छा कितने लोग नए हो ये लोग भी कमेंट कर दें मुझे कि हाँ सर नए हैं, तो मैं आपको बता दूं कि डिस्क्रिप्शन में आपके लिए एक ऐसी प्लेलिस्ट है जिसमें आप सारी तैयारी कर सकते हो फ्री में, मतलब आपको यूट्यूब के सारे वीडियोस डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, विलोपन, प्रतिस्थापन, सारे वीडियोस जो भी हमने बेस्टम बेस्ट तैयारी कराई है आपको टेंथ के लिए, वो सारे डिस्क्रिप्शन में जाकर चेक कर लो आप लोग, है ना, तो आपको मिल जाएगा सारे चीज़ें, चाहे आपको विलोपन ना आ रही हो, चाहे त्रिकोणमिति ना आ रही हो, चाहे सूत्र विधि ना आ रही हो, सारी चीज़ें आपको डिस्क्रिप्शन में है, आप लोग चेक करिएगा। ओके, अब क्या बच गया भैया, आयतन बच गया सर जी। शंकु का आयतन क्या होगा, शंकु का आयतन सर जी क्या होगा, एक बटा तीन और बेलन का आयतन, हाँ कैसा सर जी, एक बटा तीन बेलन का आयतन, बेलन का आयतन क्या है, पाई आर स्क्वायर एच, पाई आर स्क्वायर एच, ये हो गया शंकु का आयतन। शंकु का जो आयतन है ना, वो बेलन के आयतन का तीन से भाग करने, मतलब एक बटा तीन, तीन से भाग करने पे आ रहा है, है ना। बेलन का आयतन क्या होता है, पाई आर स्क्वायर एच, इसको तीन से भाग लगा दिया हमने, तीन से भाग कर दिया तो शंकु का बन गया। ठीक है, ये हो गया शंकु का आयतन। ठीक है, मतलब इसका मतलब आप समझे ये क्या कहना चाह रहा है। ये ऐसा कहना चाह रहा है कि आपके पास अगर कोई शंकु है जिसमें आप पानी भरो तो इसका जो आयतन है वो बेलन के आयतन का एक बटा तीन है, एक बटा तीन है। इसका मतलब इससे पानी डालोगे ना तो ये पानी कितनी बार में भरा जाएगा, ये पूरा बेलन जो है तीन बार में भरा जाएगा, क्योंकि तीन से भाग लगा रहे हो, मतलब ये कितनी बार में भरा जाएगा, तीन बार में फुल हो जाएगा, है ना। ये शंकु इसको तीन बार में फुल कर देगा, तीन टाइम में पूरा बेलन भर जाएगा, इसीलिए इसका आयतन एक तिहाई है। बोलिए, समझ गए? बहुत अच्छा ज्ञान दे रहे हो सर जी आप। जी जी शुक्रिया शुक्रिया सुरेंद्र जी। तो इस तरीके से होता है ये, इसीलिए बेलन का आयतन जो होता है ना उसका एक बटा तीन कर दो तो शंकु का आयतन हो गया। अब कौन बचा हुआ है, कमेंट कर दो आप सभी लोग कि जी सर जी हम समझ गए। ठीक है, शंकु का संपूर्ण पृष्ठ होता है पाई आर ब्रैकेट में आर प्लस एल, आप लोग स्क्रीनशॉट ले लो। वक्र पृष्ठ होता है पाई आर एल और आयतन होता है एक बटा तीन pi r square H. Okay, मजा आ रहा है सभी को। दो सौ लाइक तो आज ऐसे ही हो जाएंगे हमारे, मुझे जहां तक लग रहा है, है ना, बहुत सारे बच्चे लाइक कर रहे हैं। ठीक है, अच्छा मैंने वाईफाई लगवा लिया है तो अब मुझे इंटरनेट की कोई समस्या नहीं है, लेकिन आप लोग फिर भी बता दो क्लास क्लियर है या कुछ दिक्कत है, बताओ आप लोग। क्लास क्लियर आ रही है कि कुछ दिक्कत है? मैंने वाईफाई आप ही के लिए लगवाया दोस्तों, ताकि आप लोग ये ना बोलो कि सर जी क्लास ना आपका डाटा खत्म हो जाता है, क्लास लंबी नहीं चलती गुरुजी, है ना। सर जी मजा आ रहा है सर जी। गोला बचा है, पीएन ब्रो जी ने सही जवाब दिया, गोला बचा है, क्लियर क्लास है sir ji. Thank you so much Arpita ji, PN bro ji, आप लोग रेगुलर क्लास में अटेंड होते हो और जितने बच्चे आज देख रहे हो ना, आप लोग भी रेगुलर क्लास अटेंड करो। अगर आप रेगुलर क्लास अटेंड करोगे, हमारे डेली वीडियोस देखोगे तो आपकी टेंथ क्लास की प्रैक्टिस ज़्यादा बेटर हो सकती है। अगर आपने कुछ नहीं पढ़ा तो भी आप हमारे चैनल पर वीडियोस देखो तो आपको सारी चीज़ें स्टेप बाय स्टेप समझ में आने लगेगी। अ, सारी चीज़ें जो भी आपको जो भी विधियाँ सीखनी हो, चाहे वो लेसन फोर की हो, लेसन फाइव की हो, समांतर श्रेणी हो, सारी चीज़ों के ऊपर वीडियो ऑलरेडी बना रखे हैं। आप लोग देखो, आपके लिए मैंने चैनल पे आप ऐसा करोगे ना, प्लेलिस्ट जाके देखोगे तो best videos for class tenth वो स्पेशल आपके लिए बनाई गई प्लेलिस्ट है, ताकि आपको ढूंढना ना पड़े एक एक वीडियो को। आप उस प्लेलिस्ट में जाकर सारे वीडियोस पे पहुंच जाओ, एक ही बार में, अ, मेन मेन इंपॉर्टेंट टॉपिक्स तक पहुंच जाओ, आपको एक्सेस मिल जाए उन चीज़ों का, फटाफट आप क्लिक करके वीडियो पे पहुंच जाओ। इसीलिए आप लोग देखना प्लेलिस्ट को। ओके, आगे बढ़ते हैं, गोला। आप सभी ने कमेंट किया गोला, जिसको स्फेयर कहते हैं। क्या कहते हैं? स्फेयर, गोला। अब गोला जो है वो काफी हद तक ऐसा ही दिखता है, है ना, फुटबॉल जैसा दिखता है, पर हम फुटबॉल को अभी बना नहीं सकते तो ऐसा बना दिया हमने। गोले की कोई त्रिज्या जरूर होगी जिसे हम आर मान लेते हैं। गोले में भी क्या चीज होगी? पृष्ठीय क्षेत्रफल होगा। इसका भी वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल कुछ लोग पूछ लेते हैं, तो यहां मैं आपको बता दूं, यहां पर कोई भी गोले में जो हिस्सा है ना, जैसे मान लो अर्ध गोला है, ये अर्ध गोला आपके सामने बना देता हूं, ये रहा अर्ध गोला। इसका निचला भाग वृत्ताकार है, इसका निचला भाग वृत्त के जैसा है, मतलब इसके निचले भाग में वृत्त है। लेकिन गोले में कोई और ऐसा भाग नहीं जो वृत्त है, जैसे इसका निचला भाग वृत्त नहीं है, यहाँ पे कटा हुआ भाग वृत्त है, यहाँ पे नहीं है। तो मतलब गोले में एक चीज याद रखना है आपको कि गोले में कोई पार्ट बिल्कुल ही वृत्ताकार नहीं है, सिर्फ इस सरफेस एरिया बाहर बाहर के जो परिधि है उसको छोड़ के बाकी कोई और एरिया नहीं है। जैसे यहाँ देखो, ये तो है गोल, लेकिन यहाँ पर वृत्त भी छुपा है। तो इसका मतलब मैं सिखाना, कहना क्या चाह रहे हो सर, कहना क्या चाह रहे हो? कहना मैं ये चाह रहा हूँ, आपने अभी तक जितने भी चीज़ें सीखी, बेलन, शंकु, है ना, घन और घनाभ, सारी चीज़ें जितने भी सीखी, अगर उनमें किसी के आधार में, मतलब कोई चीज़ टिकी हुई है किसी वृत्त के ऊपर, तब वक्र और संपूर्ण के फॉर्मूले बनेंगे। अगर कोई चीज़ गोल नहीं है उसके आधार में, इसका आधार तो कहीं है ही नहीं, सब तरफ से गोल ही है, किसी पर टिका हुआ थोड़ी है। ये देखो पूरा हिस्सा इस पर टिका हुआ है, ये किसी पर टिका नहीं, तो इसका संपूर्ण और पृष्ठ मतलब वक्र नहीं हो सकता। बस ये आपको सिखाना चाह रहा था। ना तो इसका संपूर्ण होगा ना वक्र होगा, केवल पृष्ठीय क्षेत्रफल होगा, है ना, ना संपूर्ण पृष्ठीय ना वक्र पृष्ठीय, केवल पृष्ठीय, मतलब हम इसको केवल टच कर सकते हैं, है ना, केवल पृष्ठीय क्षेत्रफल। क्या बोलोगे आप लोग? केवल पृष्ठीय क्षेत्रफल, है ना, ना इसका संपूर्ण होता है ना वक्र होता है, केवल पृष्ठीय क्षेत्रफल होता है, जो कि होता है चार पाई आर स्क्वायर। क्या होता है? चार पाई आर स्क्वायर, है ना। अब कुछ एग्जाम में, कभी-कभी एग्जाम में हमको ऐसा दे दिया जाता है कि भैया इसका वक्र बताओ, गोले का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल बताओ या गोले का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल बताओ, तो आप बोलोगे हमें सर ने पढ़ाया ही नहीं। तो सर ने नहीं पढ़ाया, लेकिन कभी-कभी एग्जाम वाला, एग्जाम वाले हमारे मजे लेने के लिए यहाँ वक्र और संपूर्ण लगा देते हैं। तो अगर वो मजे लेने के लिए वक्र या संपूर्ण लिख भी देना तो भी आपको यही वाला फॉर्मूला यूज करना है। बोलिए समझ गए सभी लोग? जी सर जी, हम बहकावे में नहीं आएंगे किसी के। वक्र और संपूर्ण गोले का सेम ही होता है, है ना, क्योंकि गोले में कोई वक्र और संपूर्ण नहीं होता, यहाँ पृष्ठीय होता है केवल, है ना। तो चार पाई आर स्क्वायर, इसको याद रखिएगा आप लोग, चार पाई आर स्क्वायर होता है इसका, है ना। एग्जाम में कभी कभी मैं देखता हूँ एक नंबर में बोल, बोल देते हैं संपूर्ण बताओ गोले का, मैं सोचता हूँ संपूर्ण गोले का, ऐसा कैसे? गोले का तो पृष्ठीय होता है केवल, संपूर्ण वक्र होता ही नहीं है। तो फिर वहां पर आपको दिमाग लगा के यही लिखना पड़ेगा फोर पाई आर स्क्वायर. ठीक है, आगे बात करते हैं। अब इसके वक्र की तो बात है ही नहीं ना, संपूर्ण की बात है। अब डायरेक्टली बढ़ते हैं इसके आयतन पे। गोले का आयतन, गोले का आयतन क्या होता है भैया? सर जी गोले का आयतन होता है, ये चार है ना तो चार लिख दिया, बटे में तीन, चार बटे तीन पाई आर का क्यूब, चार बटे तीन पाई आर क्यूब. गोले का आयतन चार बटे तीन पाई आर क्यूब. यहाँ पर आर का मतलब त्रिज्या है जो कि यहाँ से लेके यहाँ तक दी हुई है, तो यहाँ पर पाई आर क्यूब, चार बटे तीन पाई आर क्यूब. इस तरीके से हमारे 200 लाइक कंप्लीट होते हैं। अगर आपने लाइक नहीं किया, आप भी लाइक दबा दो। हमारे 200 लाइक कंप्लीट होने में आ गए, ये खुशी की बहुत ज़्यादा बात है हमारे लिए। 200 लाइक हो गए कंप्लीट, चार बटे तीन पाई आर क्यूब. अब गोला यहाँ पर खत्म होता है और बात आती है अर्ध गोले की, है ना। अब आखिरी चीज बची है जो कि है अर्ध गोला। अर्ध गोला तो यहां पर कुछ भी नहीं करना आपको, इस गोले को आधा कर देना है। कैसे आधा करोगे? आ जाओ मैं इसको आधा करके बताता हूँ। ये लो, इसको आधा कर दिया, यहां से इसको आधा कर दिया, है ना, ये बन गया आपका अर्ध गोला। अर्ध गोला कैसा होता है सर जी? यहाँ पर एक पार्ट होगा, यहाँ पर ये लो अर्ध गोला, जो कि गोले का नीचे का हिस्सा काट दिया ना अपन ने, ऐसे नीचे वाला हिस्सा भी एक था जिसको आपने अलग ही कर दिया, इस वाले हिस्से को बिल्कुल फेंक ही दिया, हवा में लटका दिया इसको। तो यहाँ पर समझ लो ये वाला हिस्सा गया, तो यहाँ पर देखना क्या चीजें होगी, है ना, यहाँ पर कैसे कैसे चीजें अरेंज्ड होगी, कैसे कैसे चीजों को मैनेज किया जाएगा। ठीक है, यहाँ पर ध्यान रखना कि गोले का जो अर्ध गोले का जो है, यहाँ पर संपूर्ण पृष्ठ भी होता है और वक्र पृष्ठ भी होता है, ये चीज का बहुत ज्यादा ध्यान रखना। अर्ध गोले का संपूर्ण पृष्ठ भी होता है और वक्र पृष्ठ भी होता है, इसको बहुत ज्यादा नोटिस करने वाली चीजें हैं यहाँ पर, इसलिए यहाँ पर हमको चीजों को रिफाइन करना पड़ेगा थोड़ा सा। ठीक है, चीजों को रिफाइन करके लिखना पड़ेगा। पहले इसका संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल लिखते हैं, पहले लिखेंगे संपूर्ण, है ना, पहला फॉर्मूला संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल। पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या होगा भैया? संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल उसका चार पाई आर स्क्वायर था ना, इसका एक कम कर दो, तीन पाई आर स्क्वायर कर दो। कितना कर दो? तीन पाई आर स्क्वायर कर दो। कितना कर दो? तीन पाई आर स्क्वायर. ठीक है, और इसका जो वक्र है, वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल, वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल, वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल ये हो जाएगा आपका two pi r square, two pi r square, ये हो जाएगा कितना? Two pi are square. और उसके बाद में इसका आयतन जो है ना, इसका आयतन बहुत ही ज़्यादा सिंपल है। इसका आयतन देखिए, गोले का आयतन कितना था, चार बटे तीन पाई आर क्यूब, ये याद है सभी को, पाई आर क्यूब। गोले का आयतन था चार बटे तीन पाई आर क्यूब। इसको क्या करो, ये गोले के आयतन का आधा होता है, आधा मतलब एक बटा दो, आधा मतलब दो से भाग, दो से भाग कर दो, दो एक कम दो, दो दूनी चार, तो यहाँ बचा कितना, दो बटे तीन पाई आर क्यूब। बोलिए आ गया सभी का। गोले का आयतन जो था चार बटे तीन, तो उसको आधा कर दिया, चार का आधा दो बटे तीन है ना, दो बटे तीन पाई आर क्यूब, इस तरीके से आएगा। बोलिए मेरे भाइयों, सभी लोग लाइक करो। K L Ambedkar ji thank you so much. आप सभी के सपोर्ट से केवल और केवल 50 मिनट में हमने 205 लाइक कवर कर लिए हैं, है ना। उम्मीद करता हूं आपको ये सारी चीजें अच्छे से समझ में आ गई होगी। बिल्कुल बिल्कुल अर्पिता जी, दो बटे तीन, ये जो गोले का आयतन है ना, अर्ध गोले का आयतन, ये उस वाले गोले के आयतन यानी चार बटे तीन का आधा होता है, तो चार बटे तीन का आधा होता है दो बटा तीन। ओके, तो उम्मीद करता हूं ये क्लास आपको अच्छी लगी होगी। अगर आप लोग स्क्रीनशॉट लेना चाहो तो ले सकते हैं, और लाइक नहीं किया तो लाइक करो, नए हो तो सब्सक्राइब करके सारे पुराने वीडियोस देख लो। आपके लिए एक ऐसी प्लेलिस्ट है जो डिस्क्रिप्शन में आपका इंतजार कर रही है, जहां पर विलोपन, प्रतिस्थापन, त्रिकोणमिति, जिससे आप लोग डरते हो, वो सारी चीजें बता रखी है। Okay, thank you so much आपका। और नेक्स्ट क्लास कितने बजे लेनी है या आप लोग नीचे कमेंट सेक्शन में आके बताइएगा। जल्दी ही पाँच मिनट में ये क्लास पोस्ट हो जाएगी, आप लोग कमेंट करके बताइएगा कि अगली क्लास कितने बजे और कब लिए जाए। ओके, तो आप लोग मेन कमेंट सेक्शन में तैयार रहिएगा, मैं आपके प्यारे प्यारे कमेंट पढ़ने के लिए तैयार हूँ। अगर मैंने इतनी मेहनत की आपके ऊपर, आप एक कमेंट नीचे कर सकते हो, है ना। इस लाइव के पोस्ट होने के बाद प्लीज़ आप एक कमेंट जरूर कीजिएगा अगर आप हमारे स्टूडेंट हैं तो। थैंक यू सो मच आप सभी का लाइव में आने के लिए दोस्तों। Bye bye.